Hello everyone and a very warm welcome to Seekhsha. So guys, previous year questions का जो next subject हम pick कर रहे हैं that is English. Okay, I'll be very frank with you, I am not an expert of English. ठीक है, English subject का मैं expert नहीं हूँ जहाँ तक पढ़ाने की बात है, लेकिन uh, ये topic हम यहाँ पर ज़रूर cover करेंगे and I will try my best कि जो चीज़ें यहाँ पर मैं आपको समझाना चाहता हूँ, जो बेसिकली आइडिया मैं आपको देना चाहता हूँ, वो आइडिया मैं आपको दे पाऊँ। ऑलराइट, सो दो पार्ट्स में इसको डिस्कस करूंगा, part one and part two. दस दस क्वेश्चंस हम दोनों पार्ट में करेंगे। ट्वेंटी क्वेश्चंस बेटा इंग्लिश के थे। एंड जब भी मुझसे कोई फोन करके पूछता है ना कि सर मेरे को पेपर क्लियर करना है ए ओ ई ओ का या apfc का, तो कैसे करें, गाइड करो, तो मैं सबसे पहले उनको एक बात बोलता हूं कि ये जो सब्जेक्ट है ना, अगर तुमने इस पे फतेह कर लिया तो तुम्हारा सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चंस ट्वेंटी क्वेश्चंस में से अगर पंद्रह से सोलह क्वेश्चंस पे आपने ठीक हिट मार दिया तो आप समझ नहीं सकते कि ये आपके एग्जाम के लिए कितना ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। और जितने लोगों ने एग्जाम क्लियर किया है ना पिछली बार या उससे पहले भी, उनसे पूछना कि उन्होंने इंग्लिश के कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे, ठीक है, और इंग्लिश के उनके कितने क्वेश्चन सही हुए थे। मैं शर्त लगाने को तैयार हूँ, ज्यादातर बच्चे आपको कहेंगे कि मेरे तेरह क्वेश्चन, चौदह क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन ऐसे ठीक हुए थे इंग्लिश के, और जो टॉपर हैं वो तो ये बोलेंगे कि सोलह, सत्रह, अठारह क्वेश्चन तक ठीक थे हमारे, क्योंकि ये गेम चेंजर है। देखो, नंबर ढाई नंबर का पिछली बार क्वेश्चन था दो हज़ार बीस में जो ए ओ ई ओ का पेपर आया था। इंडस्ट्रियल रिलेशन वाला क्वेश्चन भी ढाई नंबर का है, इंग्लिश वाला क्वेश्चन भी ढाई नंबर का है, हिस्ट्री वाला क्वेश्चन भी ढाई नंबर का है, मैथ्स का क्वेश्चन भी ढाई नंबर का है। ऐसा तो कुछ है नहीं कि अलग अलग क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन ढाई नंबर के हैं, होमोजेनिटी है और सबके लिए नेगेटिव मार्किंग भी सेम है। लेकिन इंग्लिश का जो लेवल है यूपीएससी के एग्जाम्स में वो बहुत ही सिंपल एलिमेंट्री लेवल है, बहुत ही बेसिक लेवल है, और उस लेवल को सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस थोड़ा सा करके अगर आप अपना इंप्रूव कर सकते हो और इसमें से बीस में से पंद्रह, सोलह, सत्रह क्वेश्चन अगर आप कराते हो तो आपके चांसेस बहुत ज्यादा हाई हो जाते हैं। लेकिन ये सबसे ज्यादा इग्नोर्ड एक सब्जेक्ट है, बच्चे पढ़ के ही नहीं जाते हैं, पढ़ के तो चलो छोड़ो, कहते हैं हम क्या पढ़े हमें समझ नहीं आ रहा, प्रैक्टिस नहीं करके जाते इसकी। ठीक है, प्रैक्टिस तो करो, दिन में अगर दस घंटे पढ़ रहे हो तो एक घंटा दे दो बेचारे को। ये बीस क्वेश्चन है और ये आने ही आने हैं। करंट अफेयर के क्वेश्चन कम ज्यादा हो सकते हैं, अगर पिछली बार तेईस थे तो इस बार क्या पता पंद्रह रह जाए, दस रह जाए। हिस्ट्री के क्वेश्चन कम ज्यादा हो सकते हैं, पॉलिटी के क्वेश्चन कम ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन अगर पैटर्न देखते हो पेपर का, इंग्लिश के तो बीस आने ही आने हैं।
तो कितना इंपॉर्टेंट पार्ट ये आपके पेपर का बन जाता है, ठीक है। और इसको अगर आप छोड़ करके जा रहे हो then definitely fault अपने अंदर है, है ना। तो दस दस क्वेश्चन हम इसके कवर अप करेंगे एंड एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हमें लेनी है। इंग्लिश प्रैक्टिस करने के लिए मैं आपको बता रहा हूं, जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो सारे कर लो। सी डी एस के जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, साल में दो बार होता है, पिछले दस साल के बीस पेपर हो गए, सारे करो। इंग्लिश का पूरा एक पेपर होता है सी डी एस के अंदर, है ना, वो सारा करो। उसके बाद सी डी एस के अलावा आप बाकी के जो एग्जाम्स हैं जैसे एन डी ए और सी ए पी एफ जैसे जो एग्जाम्स हैं जो बेसिकली यूपीएससी कंडक्ट करता है, तो यूपीएससी के एग्जाम्स के ऊपर फोकस रखना है, उसी लेवल की इंग्लिश आती है। दूसरा, जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म्स हैं, वो ना इंग्लिश के नाम पे आपका बहुत ज्यादा दिमाग खराब करते हैं। वो क्या करते हैं, बच्चों को ना एंटोनिम्स और सिनोनिम्स इसके अंदर आने हैं, हजारों वर्ड की ना लिस्ट प्रोवाइड कर देते हैं, उसके अंदर बहुत डिफिकल्ट डिफिकल्ट वर्ड्स भी होते हैं, ठीक है, वो रटने को बोल देते हैं, वो पॉसिबल नहीं होता ना वो किया जा सकता है, ठीक है। बेसिकली रीडिंग स्किल्स अपने बिल्डअप करो, जब भी कुछ रीड कर रहे हो उसका मीनिंग देखो। और इतना ज्यादा हाई लेवल का इंग्लिश वोकैबुलरी इसमें नहीं आता है कि आपको वो हजार दो हजार वर्ड याद करने पड़े, ना तो वो याद होंगे, अभी लिखवा करके ले लो, और ना उसको कर पाओगे, और ना ही वो पेपर के अंदर कुछ खास काम आने वाले हैं, ठीक है। तो वो तो बस क्योंकि अब उन्होंने पैसे लिए हैं आपसे तो कुछ तो देना है ना, उनकी भी गलती नहीं है, तो इसी वजह से अल्टीमेटली वो एक बहुत लंबी सी आपको लिस्ट प्रोवाइड कर देंगे, उसके चक्करों में मत पड़ना। Okay, and these are the M C Q courses guys, link है डिस्क्रिप्शन में, you can go and explore the test. Okay, और जो भी सेशंस हो रहे हैं यूट्यूब के ऊपर वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसका पीडीएफ फाइल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। पीडीएफ फाइल पेड है, नाइंटी नाइन रुपीज पे करने हैं सिर्फ, बहुत ही मिनिएचर सा अमाउंट है, just for the seriousness. Okay, तो आ जाओ फटाफट से। तो पहले जो क्वेश्चंस थे फिल इन the blanks के पांच क्वेश्चन थे, तो इसके अंदर क्या था, आपको एक ब्लैंक गिवन था और नीचे चार ऑप्शंस गिवन थे, आपको बेसिकली आंसर करना था। अब ये बड़े बेसिक क्वेश्चंस हैं, ठीक है, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस हैं, आधा टाइम तो आपको सेंटेंस फॉर्म करते हुए आ जाता है, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या है, it's time you went out and dash your own living, ठीक है। हिंदी में अगर इसको देखो तो क्या होगा, अगर जिस भी भाषा के आप आदमी हो ना, हिंदी, गुजराती, मराठी, जो आपकी मदर टंग है, इंग्लिश स्टेटमेंट को पढ़ के एक बार उसको थोड़ा सा अपनी लैंग्वेज में सोचने की कोशिश करो, ठीक है। It's time you went out and dash your own living, ये सही समय है कि तुम घर से बाहर निकलो और अपनी खुद की लिविंग कमाओ, ठीक है, अपना खुद का खर्चा उठाओ। तो बेसिकली क्या है, अब देखो यहां पर चार ऑप्शन है, अफोर्डेड, अर्न्ड, गेन्ड, वॉन, ठीक है। अब देखो ऑप्शंस को एलिमिनेट करते जाओ, वॉन तो नहीं हो सकता, you went out and won your own living, won basically क्या है, ऑलराइट, Basically won is related to something competitive, जब आप किसी कंपटीशन में पार्ट कर रहे हो, this is not about winning a competition, okay. और ऑल्सो आपको यहाँ पर टेंसेस का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, ओके। तो यहाँ पर बेसिकली एक फ्यूचर टेंस की बात हो रही है, वॉन जो है वो एक तरह से आपका पास्ट टेंस के अंदर चला गया, तो वॉन इसका ऑप्शन नहीं हो सकता, ओके। करेक्ट आंसर इसका दोस्तों होगा अर्न्ड। अफोर्डेड क्यों नहीं हो सकता इसका मतलब, क्योंकि बेसिकली अफोर्डेड का क्या मतलब होता है, have enough money to pay for. अब लिविंग अर्न करना एक डिफरेंट थिंग है कि आप जाकर के बाहर कुछ नौकरी कर रहे हो और आप पैसा कमा रहे हो, आप पांच हजार भी कमा रहे हो सकते हो, आप दस हजार भी कमा रहे हो सकते हो, आप पंद्रह हजार भी कमा रहे हो सकते हो। अफोर्डेबिलिटी डिफरेंट कंसेप्ट है। अब आप बाहर जाकर के अपना पैसा कमा रहे हो लेकिन फिर भी आप कुछ चीजों को अफोर्ड नहीं कर पाओगे। तो अफोर्ड होता है कि कोई आपको पर्टिकुलर चीज खरीदनी है, उसके लिए आपके पास पैसा है या नहीं है, okay. So afford is a different meaning. Earn का क्या मतलब होता है, जहां पर आप अपनी लेबर या सर्विसेज के थ्रू पैसा कमा रहे हो, उसको हम बोलते हैं अर्निंग your living, ठीक है, जो जीने के लिए आपको बेसिकली पैसा कमाना है। तो यहां पर आपका करेक्ट आंसर इसीलिए बी होना था। और गेन जो टर्म होता है बेसिकली ये तो प्रॉफिटेबिलिटी से रिलेटेड होता है, प्रॉफिट या लॉस से रिलेटेड। तो जब हम बाहर जाकर के पैसा कमाने की बात करते हैं तो हम उसमें प्रॉफिट या लॉस की बात नहीं कर रहे, उसमें हम इनकम की बात कर रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पर ऑप्शन सी भी आपका करेक्ट आंसर नहीं आएगा। मैं शायद इंग्लिश जो आपको यहाँ पर करा रहा हूं वो बहुत ज्यादा एक्सपर्टीज के साथ नहीं करा रहा हूं। मैंने आपको लेक्चर के शुरू में ही बोल दिया कि मैं इसका एक्सपर्ट नहीं हूं इंग्लिश का, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूं वो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। क्योंकि एक देखो, आप अगर सत्ताईस साल के हो, अट्ठाईस साल के हो, पच्चीस साल के हो, चौबीस साल के हो, जो भी आपकी उम्र है, इस लेवल के ऊपर इंग्लिश की जो ग्रामर ग्रामर है वो सीखना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है, बहुत मुश्किल होता है। मैं जब कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स देता था मैं नहीं सीख पाया, तो मैंने अपने खुद का एक मेथड डिवाइस कर लिया कि हाँ भाई समझ करके करना है, ठीक है। मैं बहुत ज्यादा ग्रामेटिकल रूल्स के ऊपर मैं नहीं जा पाता हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, ठीक है। तो अगर किसी को वो प्रॉब्लम है ना तो वो इस वीडियो को यहीं पर छोड़ दे, क्योंकि मैं क्लेम ही नहीं कर रहा हूं कि मैं इसका एक्सपर्ट हूं, सीधी सी बात बता रहा हूं आपको। एंड वॉन तो आपका विक्ट्री हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, the elephant fell into a dash the hunter's head set. Elephant fell into a dash, ठीक है, एलिफेंट गिर गया किसमें? हिंदी कहानी आपने सुनी होगी कि शिकारी ने खड्डा खोदा जानवर को पकड़ने के लिए, ठीक है, खड्डा खड्डा खोदना। अब ऑप्शंस में क्या क्या गिवन है, तो जाहिर सी बात है खड्डे में ही गिरा होगा। ट्रैप अगर देसी भाषा में देखें खड्डे में गिर गया, तो ट्रैक क्या होता है? सबसे पहले आंसर इसका है ट्रैप, ओके। अब देखो एक एक करके ऑप्शन को एक्सप्लोर करो। ट्रैक क्या होता है? ट्रैक होता है बेसिकली पाथ। जैसे आप ट्रैक के ऊपर रनिंग कर रहे हो, साइकिलिंग कर रहे हो, तो वो तो पाथ है, ठीक है। तो हंटर्स पाथ थोड़ी बनाएंगे एलिफेंट के लिए, वो तो उसको खड्डे में गिराना चाहते हैं ना, तो ऑप्शन ए नहीं हो सकता। ऑप्शन बी क्या हो गया? ट्रैप, जहां पर बेसिकली आप एक एनिमल को कैच या रिटेन करना चाहते हो। जैसे आपके जो आप चूहा पकड़ने के लिए घर पे पिंजर, पिंजरा लगाते हो, हमारे यहाँ पर पिंजरा बोलते हैं उसको, है ना।
तो वो लगाते हो तो उसमें क्या होता है, चूहा अंदर आ गया और अल्टीमेटली वो फिर वहां से बाहर नहीं निकल पाएगा, कि एंट्री तो है पर एग्जिट नहीं हो पा रही, तो उसको हम बोलते हैं ट्रैप। तो एलिफेंट किसके, शिकारी एलिफेंट को किसमें पकड़ेंगे, ट्रैप में ही पकड़ेंगे ना, ताकि वो एक बार आ जाए तो उसके बाद वो छूट ना पाए। ट्रिक क्या होता है, डिसीव करना, किसी को धोखा देना, ट्रिक करना, ओके। और ट्रंक क्या होता है, ट्रंक तो किसी ट्री का जो पार्ट होता है ना, जो आपका बेसिकली अगर ये ट्री है तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम ट्रंक बोलते हैं, है ना। तो ये आपका ट्रंक हो गया। तो एलिफेंट झाड़ पे तो चढ़ने से रहा और डिसीव करने का भी यहां पर ऑप्शन नहीं हो सकता, ट्रैक आपका पाथ होता है तो ऑप्शन बचा भी। अब इसके अंदर क्या ग्रामेटिकल रूल्स करेंगे, दिमाग लगाओगे, बहुत बेसिक सी इंग्लिश है, बहुत बेसिक इंग्लिश है। ट्रैक क्या होता है, ट्रिक क्या होता है, ट्रंक क्या होता है, ये बहुत बेसिक इंग्लिश है। इसमें क्या ऐसा कुछ है कि भाई आपको बहुत लंबी चौड़ी कोई वोकैबुलरी की लिस्ट चाहिए? क्या कर लेगी यहाँ पे वोकैबुलरी की लिस्ट, कुछ भी नहीं कर पाएगी, और ये वर्ड होने भी नहीं उस लिस्ट में जो वो पकड़ाएंगे। ओके, नेक्स्ट आ जाओ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन था, the dress isn't really tight, dress tight नहीं है, it will dash when you have worn it. ये जब आप कपड़े लेने जाते हो ना, ये अक्सर आपके साथ कंडीशन होती है, ठीक है। आप कपड़े लेने जाते हो, कपड़ा ट्राई करते हो, ठीक है, वो थोड़ा सा टाइट होता है, तो आप जो है बाहर आकर के जो सेल्समैन होता है उसको बोलते हो वो हल्का टाइट है। सेल्समैन क्या बोलता है, सर ये बॉडी फिट का है, ये कपड़ा अपने आप स्ट्रेच करेगा, ठीक है, कपड़ा स्ट्रेच करेगा। आंसर होगा डी। देखो बेंड, कपड़ा की बात हम जब करते हैं तब हम बेंडिंग की बात नहीं करते, बेंडिंग हम करते हैं मेटल्स इटेक्स्ट्रा के लिए, बेसिकली शेप चेंज करने के लिए। आपने एक लोहे की रॉड अपने हाथ में पकड़ी और उसको मोड़ दिया तो वो आप बेंड कर रहे हो। कपड़े में क्या बेंड होगा, क्योंकि वो क्या है, वो तो इलास्टिक है ना, कपड़ा तो इलास्टिक है, उसको तो आप जैसे मर्जी घुमा लो, उसको आप बेंडिंग थोड़ी बोलोगे। एक्सपैंड क्या होता है, एक्सपैंड, एक्सपेंशन करना। अब अगर आपको कोई कपड़ा टाइट है तो वो एक्सपैंड थोड़ी होएगा, वो तो स्ट्रेच होगा, ठीक है। आपने कोई टी शर्ट पहनी तो वो आपकी बॉडी के हिसाब से स्ट्रेच हो जाएगा। स्ट्रेच होने का मतलब ये थोड़ी है कि उसका साइज बढ़ गया। एक्सपैंड का क्या मतलब हुआ, एक्सपैंड का तो मतलब इंक्रीज इन साइज हो गया। तो जब आपका कपड़ा स्ट्रेच होता है according to your body size, तो वो उसका साइज थोड़ी बढ़ रहा है, वो तो बस उसका स्ट्रेचिंग हो रहा है। स्क्वीज का क्या मतलब होता है, स्क्वीज का मतलब होता है सिकुड़ना, छोटा होना। तो यहां पर क्या है, यहां पर देखो किस कंटेक्स्ट में बात कर रहा है, isn't really tight, it will dash when you have worn it. तो ये क्या बेसिकली यहां पर सेल्समैन आपको क्या बोलने की कोशिश कर रहा है कि ये टाइट नहीं है, ये अपने आप स्ट्रेच करेगा। अगर ये स्टेटमेंट दूसरे सेंस में होता कि the dress isn't really fit, it will also dash when you have worn it. ठीक है, तो एक तरह से यहां पर वो क्या बोल रहा है, अब इसने उल्टा कर दिया कि ड्रेस रियली फिट नहीं है, ये स्क्वीज भी होगी। कई बार आप बोलते हो ना बाहर आकर के कि भैया ये तो अभी ऑलरेडी टाइट है, धोने के बाद फिर स्क्वीज हो जाएगी, तो वही सेंस यहां पर यूज हो रही है, अभी उल्टा है। ठीक है, क्लियर। देसी फिनोमिनन यूज करोगे जितने ज्यादा उतने ज्यादा इंग्लिश के क्वेश्चन सॉल्व होंगे। Next question ji, with his back to the old man he stood at the window, fists clenched and his shoulders dash with his choked sobbing. अब ये वाला जो क्वेश्चन है ना, इसके अंदर बहुत सारे बच्चों ने आंसर किया था ऑप्शन ए शिवर्ड, बट इसका आंसर है ऑप्शन बी शुक। ठीक है, इसके अंदर मीनिंग समझने की जरूरत है। क्या कहता है कि फॉर एग्जाम्पल एक व्यक्ति खड़ा है, एक ओल्ड मैन की तरफ पीठ करके विंडो के पास, उसके जो हाथों की फिस्ट्स है वो टाइटली जुड़ी हुई हैं और उसके शोल्डर्स जो हैं dash with his choked sobbing. Choked sobbing क्या होता है? हल्का रोना। ओके, तो शोल्डर्स क्या है, शिवर हो रहे हैं या शूक हो रहे हैं? आंसर इसका बहुत से बच्चों ने किया था शिवर्ड, पर शिवर्ड इसका करेक्ट आंसर नहीं है। शिवरिंग जो बेसिकली इंग्लिश के कंटेक्स्ट में टर्म यूज होती है ना, it is related to the body shivering because of cold. जैसे आप ठंड में जब कांपते हो उसको बेसिकली शिवरिंग बोला जाता है। शूक क्या होता है? शूक होता है इमोशनली और फिजिकली डिस्टर्ब्ड। तो जब आप इमोशनली और फिजिकली डिस्टर्ब्ड होते हो तो जो आपके शोल्डर्स की मूवमेंट हो रही है उसको हम बोलते हैं shook, and his shoulders shook. Okay, so इसीलिए इसका आंसर ऑप्शन बी होना था। वाइब्रेशन एंड मूवमेंट, यहां पर इसको आइडियल टर्म्स नहीं कंसीडर किया जाएगा एक ह्यूमन के कंटेक्स्ट में। हम बोलते हैं क्या कभी भी ऐसा बोलते हैं कि उसकी गर्दन वाइब्रेट हो रही है या उसका हाथ वाइब्रेट हो रहा है, ऐसा तो नहीं बोलेंगे ना। And because he is standing at the window, तो मूवमेंट का तो सवाल ही नहीं होता। आंसर होगा B. Next question, the bereaved mother proudly received the gallantry award dash her brave son who had laid down his life in the recent war. Option A in the name of, option B in lieu of, option C on behalf of, option D for the sake of. माता ने गर्व के साथ गैलेंट्री अवार्ड रिसीव किया डैश हर ब्रेव सन, ठीक है, in the name of, in lieu of, on behalf of. तो हम इसको क्या बोलेंगे हिंदी में, क्या बोलेंगे? माता ने गैलेंट्री अवार्ड रिसीव किया अपने पुत्र के तरफ से, ठीक है, अपने पुत्र के तरफ से, अपने बेटे की तरफ से। तो आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? Option C. अब देखो इन the name of क्यों नहीं होगा? In the name of basically क्या होता है, जब आप एज अ पर्टिकुलर पर्सन या एज एज अ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, उसका नाम को यूज करके आप कुछ ले रहे हो, तो बेसिकली यहां पर तो जो पर्सन है, जो सोल्जर है, he is already dead, ठीक है, आप उसके नाम पर नहीं ले रहे। ये जनरली ऑर्गेनाइजेशनल कंटेक्स्ट में होता है कि आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के नाम पर अवार्ड लेने चले गए। ओके, फॉर एग्जांपल मैं इस तरह का कोई स्टेटमेंट दे दूं आपको, राज received the award in the name of Reliance Industries, वो एक अलग चीज होगी क्योंकि यहां पर ये ऑर्गेनाइजेशन के बिहाफ पर आ गया। ओके, इन लिeu ऑफ क्या होता है? इंस्टेड, ठीक है, इंस्टेड, इंस्टेड यहां पर नहीं है। Okay, on behalf of as a representative of, यहां पर जो मदर है वो अपने डेड सन को रिप्रेजेंट कर रही है। नेक्स्ट फाइव क्वेश्चंस है बेटा आपके एंटोनिम्स के ऊपर, ठीक है। बहुत सिंपल वर्ड्स देखोगे यहाँ पर आपके, बहुत सिंपल सिंपल वर्ड्स यहाँ पर उन्होंने पूछे हुए हैं, ठीक है। तो ऑपोजिट इन मीनिंग बताना है आपको। She always organizes lavish parties in on birthdays, lavish parties on birthdays. तो सबसे पहले तो जो क्वेश्चन के अंदर वर्ड गिवन है उसका मीनिंग पता होना चाहिए। लेविश का क्या मीनिंग होगा? आंसर इसका ए है। लेविश का मीनिंग होगा लग्जूरियस, ठीक है, लग्जूरियस, महंगा। ओके, अब यहाँ पर आप देखो ऑपोजिट क्या हो गया, ऑपोजिट है फ्रूगल। फ्रूगल बेसिकली क्या होता है? Simple, plain and costing little, simplicity, ठीक है, सिंपल थिंकिंग, हाई लिविंग। तो सिंप्लिसिटी है यहाँ पर, बिल्कुल कम खर्चे वाली चीज है। लेविश क्या है? लग्जूरियस है, खर्चा हो रहा है, महंगा है। अब यहां पर कंफ्यूजिंग था बड़ा, कई बच्चों ने इसका आंसर लेविश का ऑपोजिट उन्होंने डिसेंट या चीप कर दिया। कुछ बच्चों ने इसका आंसर डिसेंट लगाया था, कुछ ने चीप लगाया था, दोनों इसके आंसर्स नहीं है। क्यों? डिसेंट का क्या मतलब होता है? डिसेंट का मतलब होता है, डिसेंट बेसिकली रिलेट करता है to something called moral behaviour, ठीक है, जहां पर आप एक एक्सेप्टेबल बिहेवियर, जो सोसाइटी का एक्सेप्टेबल बिहेवियर है या एक्सेप्टेबल स्टैंडर्ड्स हैं उनको फॉलो कर रहे हो। बेसिकली ये बिहेवियर को रिप्रेजेंट करता है, तो इसी वजह से डिसेंट यहां पर नहीं आना था। It is not about luxurious and it is not about महंगा या सस्ता है, ठीक है, महंगा होकर के भी डिसेंट हो सकता है, जरूरी थोड़ी है कि सस्ती चीजें ही डिसेंट होंगी। कई बच्चे रिलेट इस तरीके से कर गए ना कि जो सस्ता है वो डिसेंट है, क्यों? जो महंगा है वो डिसेंट नहीं हो सकता, ठीक है। डिसेंसी क्या होता है कि जहां पर आप मॉरल मॉरलिटी आपके फुलफिल कर रहे हो आप, तो इसी वजह से इसका डिसेंट आंसर नहीं था। Cheap, cheap is a different concept. Cheap होता है लिटिल वर्थ, कि भाई काम की चीज नहीं है, ठीक है, हल्की चीज को हम बोलते हैं चीप। तो जरूरी थोड़ी है कि अगर लेविश is luxurious तो उसका ऑपोजिट चीप होगा, नो। ऑपोजिट क्या होगा? लग्जूरियस का ऑपोजिट क्या होगा? प्लेन, सिंपल, ठीक है, जहां पर कम खर्चा हो रहा है। अब जरूरी नहीं है कि जो कम खर्चे वाली चीजें हैं वो चीप ही हो, ओके, इसीलिए ऑप्शन सी भी नहीं है। और स्ट्रेंज तो दोस्तों आप जानते ही हो, it is you know जो अनयूजुअल है या सरप्राइजिंग है, तो इसका तो लेविश के साथ कुछ लेना देना ही नहीं है। आंसर ए हो गया। अब देखो किसी को फ्रूगल नहीं भी पता था ना, तो डिसेंट, चीप और स्ट्रेंज इजीली एलिमिनेट हो सकता था। बस थोड़ा सा खुद से बात करने की जरूरत है पेपर में। मेरे हिसाब से पेपर में टाइम की तो कोई कमी नहीं होती यूपीएससी के, ठीक है, थोड़ा सा इनके ऊपर ध्यान दोगे, बच्चे जल्दी में होते हैं। इंग्लिश के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में बिल्कुल भी जल्दी मत दिखाओ, क्योंकि ये बीस क्वेश्चन तुम्हारा खजाना है, इस खजाने को अच्छे से निपटाओ।
Next, the soldier was greatly praised for his valour. अब देखो, अगर मैं एक नॉन इंग्लिश स्टूडेंट हूँ, मेरे को ज्यादा इंग्लिश का ज्ञान नहीं है, तो प्रेज किया है मतलब तारीफ की है, तो वेलोर मेरे को इतना समझ आता है कि समथिंग रिलेटेड टू अच्छी बात होगी, कोई तारीफ वाली बात होगी, बहादुरी can be the one thing, alright. तो इसके अंदर अगर अब आप देखोगे ना, वेलोर का अगर मीनिंग है ग्रेट करेज, तो कावर्ड तो वैसे ही हट गया, ठीक है, कावर्ड एक ऑप्शन है जो इसका ऑपोजिट है। ओके, अब सेल्फिशनेस क्या है? सेल्फिश होना, तो सेल्फिश और करेज और कावर्डिस का कुछ वो नहीं है। एक करेजियस आदमी भी सेल्फिश हो सकता है, ठीक है, जिसमें करेज है वो भी सेल्फिश हो सकता है, कावर्ड भी सेल्फिश हो सकता है। तो सेल्फिशनेस का करेज से कुछ लेना देना नहीं है, हट गया ये। ओके, उसके बाद टेक्टलेसनेस। टेक्टलेसनेस का मतलब होता है कि आपके अंदर, आप में कोई भी डिप्लोमेटिक करेक्टर नहीं है, लोगों से बात करके आप अपनी बात नहीं मनवा सकते, तो अगेन वो करेज या कावर्डिस से उसका कुछ लेना देना नहीं है। Okay, and clumsiness, clumsiness is all together a different concept guys. So यहां पर आपका आंसर जो है वो होना था option B, cowardice. Okay, easy question था। Next, these regions are very fertile. अब इसका ऑपोजिट बताना है। अब इसके अंदर ना बच्चों ने क्वेश्चन जो गलत किया है, कई बच्चों ने इसका आंसर ए लगाया, कहीं ने इसका एरिड लगाया, कहीं ने इसका सी लगाया, ठीक है। डी ऑप्शन बहुत कम बच्चों ने लगाया था, ए बी सी बच्चों ने लगाया था, क्योंकि कहीं ना कहीं इसके अंदर कंफ्यूजन हो रही थी। तो समझते हैं, आंसर इसका होगा दोस्तों ऑप्शन सी, बैरन, ठीक है। तो सबसे पहले तो फर्टाइल का क्या मीनिंग होता है? लैंड, ये लैंड के कंटेक्स्ट में बात हो रही है क्योंकि यहां पर रीजन लिखा है, ठीक है, रीजन, पर्सन की बात नहीं हो रही। These region are very fertile, ये इलाका बहुत फर्टाइल है, तो ये इलाका बहुत फर्टाइल है मतलब कि यहाँ की जमीन बहुत फर्टाइल है। तो लैंड के कंटेक्स्ट में बात हो रही है, तो लैंड प्रोड्यूसिंग और capable of producing abundant vegetation, जहां पर अच्छी फसल हो सके, फर्टाइल हो गया। अब इसका आंसर स्टेराइल क्यों नहीं है? स्टेराइल हम यूज करते हैं ह्यूमंस के कंटेक्स्ट में। This is for those who are not able to produce children और यंग पर्सन, ठीक है, जो बेसिकली बच्चे पैदा नहीं कर पा रहे, ठीक है, उसको हम बोलते हैं स्टेराइल। तो बात किसकी हो रही है? रीजन के कंटेक्स्ट की बात हो रही है, ठीक है। स्टेराइल ह्यूमंस के कंटेक्स्ट में है या एनिमल्स के कंटेक्स्ट में है, तो ये आंसर नहीं हो सकता। एरिड, एरिड का क्या मतलब होता है? Arid is related to climate, ठीक है, arid is related to climate. Climate क्या हो गया? जहां पर बारिश नहीं हो रही, लिटिल और नो रेन। तो बच्चे एरिड और बेरन में बहुत ज्यादा कंफ्यूज हुए, लेकिन फर्टाइल का एग्जैक्टली ऑपोजिट क्या होगा? Barren, too poor to produce much और एनी वेजिटेशन, जहां पर वेजिटेशन प्रोड्यूस नहीं हो पा रही। फर्टाइल जहां पर वेजिटेशन है और बैरन जहां पर वेजिटेशन नहीं है। तो इसीलिए आंसर इसका जो है वो आपका ऑप्शन सी होना था।
Next question, some Sikh immigrants were detained at the airport. Immigrants, ठीक है जी, इमिग्रेंट्स, इमिग्रेंट्स का ऑपोजिट क्या होगा? ऑप्शन होगा इसका आंसर बी, ठीक है। अब देखो सेटलर्स क्या होता है, सेटलर्स भी मोर और लेस सेम कंसेप्ट होता है, जहां पर एक से ज्यादा लोग आ रहे हैं on a new land for the purpose of settlement, for the purpose of permanent living, ठीक है। इमिग्रेंट्स का भी यही मतलब होता है। इमिग्रेंट कौन होता है? इमिग्रेंट एक ऐसा व्यक्ति होता है जो किसी फॉरेन कंट्री में जाता है वहां पर परमानेंट बसने के लिए, परमानेंट रहने के लिए, ठीक है, परमानेंटली वो वहां पर बसने के लिए जा रहा है। तो सेटलर भी कहीं ना कहीं वही हो गए। नेटिव्स होते हैं आपके वो लोग जो एसोसिएटेड हैं उसी जगह से जहां पर उनका जन्म हुआ है। जैसे मैं हिंदुस्तान में पैदा हुआ हूं, मैं हिंदुस्तान में ही रह रहा हूं और भगवान ने चाहा तो हिंदुस्तान में ही मरूंगा, तो मैं क्या हूं, हिंदुस्तान का नेटिव हूं। अब अगर मैं कनाडा भी चला जाता हूं तो वहां पर भी क्या बोला जाएगा, अगर मुझसे पूछा जाएगा what is your native country, what is your native country, मैं कहूंगा मेरी नेटिव कंट्री हिंदुस्तान है। तो नेटिव क्या होता है? जहां पर मैं पैदा हुआ हूं, ठीक है जी। वेगाबॉन्ड, वेगाबॉन्ड तो बेसिकली बंजारे, जिसको हम बोलते हैं ना बंजारा। बंजारा क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह घूमी जा रहा है, कहीं पर भी परमानेंट सेटल नहीं हो रहा, ना उसके पास कहीं पर परमानेंट घर है उसका, ना ही कहीं पर उसकी परमानेंट नौकरी है। और फॉरेनर्स तो आप जानते ही हो, फॉरेनर्स बेसिकली टूरिज्म पर्पज के लिए, मीटिंग पर्पज के लिए, जॉब पर्पज के लिए अगर जाते हैं टेम्पररीली। इमिग्रेंट्स और फॉरेनर में डिफरेंस यही होता है कि टेम्पररी और परमानेंस का। Next question, the questions were so elementary that anyone could pass the test. ये एलिमेंट्री टर्म मैंने अपने लेक्चर के शुरू में यूज किया था कि क्वेश्चंस बहुत एलिमेंट्री होते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चंस वर सो एलिमेंट्री, तो एलिमेंट्री का मीनिंग क्या होता है सबसे पहले तो वो पता होना चाहिए। एलिमेंट्री का मतलब होता है बिल्कुल बेसिक, ठीक है, बिल्कुल बेसिक जो होता है, ठीक है, तो बेसिक। अब इसका ऑपोजिट क्या होगा? बेसिक का ऑपोजिट, बेसिक का ऑपोजिट इजीली समझ में आ जाता है कि बेसिक का ऑपोजिट होगा एडवांस्ड, ओके, तो ऑपोजिट हो गया एडवांस्ड। अब देखो बेसिक, जैसे कि मैंने आपको बताया एलिमेंट्री हो गया स्ट्रेट फॉरवर्ड, जिसमें किसी भी तरह की कॉम्प्लिकेशन नहीं है। अनयूजुअल का तो इससे कुछ लेना देना ही नहीं है। अनयूजुअल बेसिकली कोई चीज जो कॉमन नहीं है, तो यहाँ पर तो बात कंसेप्ट की हो रही है कि बेसिक है या एडवांस्ड है, तो ये इसका आंसर नहीं हो सकता। प्राइमरी कहीं ना कहीं प्राइमरी और एलिमेंट्री दोनों सेम है। नेव का क्या मतलब होता है? लैक ऑफ एक्सपीरियंस, ठीक है, जो नया होता है काम में एक्सपीरियंस नहीं होता, तो इसका भी एलिमेंट्री से कुछ लेना देना नहीं है। सो बेसिकली बेसिक के साथ जो रिलेट होगा यहाँ पर टर्म आपका एडवांस्ड होगा, and the right answer will be D. Again a very simple question guys. So these are the ten questions and next lecture के अंदर टेन क्वेश्चंस और इंग्लिश के डिस्कस करेंगे। उसके अंदर हम सिनोनिम्स वाले जो क्वेश्चंस थे और एरर वाले जो क्वेश्चंस आते हैं, बेसिकली ये तीन चार टाइप के ही क्वेश्चंस हैं जो यूपीएससी के अंदर आते हैं, तो उनको भी हम कवर अप कर लेंगे। ओके, सो I hope जितना भी समझ में आया, जो बात बनी, मजा आया होगा आपको। एंड फिर भी अगर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब एंड शेयर करें। See you and take care.